हरिओम, आप लोगों का maya graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है corel draw में एक मेडिकल का logo design कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। विथ साइज मैं आपको बताने जा रहा हूँ। पहले क्या है, इसको एक रेक्टेंगल लेता हूँ इसे। अभी इसका जो यूनिट है इंचेस में है, एक बार इसको डिसेलेक्ट करके मिलीमीटर कर लो आप। अभी इसको सेलेक्ट करके इसको क्या है, विड्थ क्या है 200 हंड्रेड mm देता हूँ और जो हाइट है इसको 100 mm देता हूँ। सो अभी इसको क्या है, कंट्रोल सी कंट्रोल we बोलता हूँ, यानी कॉपी पेस्ट किया मैंने। अभी इसका जो विड्थ का जो साइज़ है 125 रखता हूँ और इसका हाइट क्या है 25 mm दिया है मैंने। सो अभी मैं क्या करता हूँ, शेप टूल लेता हूँ। शेप टूल लेके इस कॉर्नर को होल्ड करके ऐसे ड्रैग करो आप तो कर्व बनता है। इसको भी क्या ऐसे ड्रैग करता हूँ तो ये कर्व बन गया। अभी अभी इन दोनों को सेलेक्ट करता हूँ, ऐसे बाहर से ऐसे ड्रैग करना है तो दोनों सेलेक्ट हो जाता है। और एक बार इसको क्लिक करता हूँ तो देखो ये पॉइंट पॉइंट आ रहा है। अभी इसको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए ऐसे रोटेट करता हूँ। 90 डिग्री रोटेट करने के बाद माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है तो और एक एक कॉपी बन जाता है। अभी इसको एक बार डी सेलेक्ट करो आप। डी सेलेक्ट करके जो आउटर शेप है इसको और शिफ्ट के साथ इस शेप को दोनों को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करके वेल्ड करता हूँ। वेल्ड करने से देखो ये सिंगल ऑब्जेक्ट बन गया। अभी अभी क्या है, इधर थ्री पॉइंट कर्व में आता हूँ। इधर क्या है, फ्री हैंड टूल के अंदर क्या है, इधर थ्री पॉइंट कर्व करके है, इसको लेता हूँ मैं। इसको लेने के बाद जैसे ही इस, इस पे आता हूँ तो देखो ये एज करके आपको दिखा रहा है और इधर क्या है, ऐसे नोड पे स्नैप हो रहा है। ये स्नैप क्यों हो रहा है, व्यू के अंदर हमने क्या रखा है, इधर स्नैप टू ऑब्जेक्ट को एक्टिव रखा है। इसको कभी भी आपको एक्टिव रखना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इस नोड पे आने के बाद इसको इधर क्लिक करके इस पॉइंट तक लेता हूँ मैं। जैसे इधर स्नैप होता है तभी क्लिक छोड़ देता हूँ। तो देखो अभी ऐसे कर्व बन रहा है। अभी आपको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करना है तो देखो ऐसा आता है, ऐसे आर्क बनता है ये। अगर आप शिफ्ट को भी होल्ड करेंगे तो क्या होता है, ऐसे हाफ सर्कल बन जाता है। अभी इसको क्लिक करता हूँ मैं, क्लिक करने से देखो एक कंप्लीट हाफ सर्कल बन गया है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको और एक बार क्लिक करो। क्लिक करने के बाद इसका पॉइंट पॉइंट आ रहा है। इस पॉइंट पॉइंट को क्या इधर सेंटर में लेता हूँ। जैसे स्नैप होता है तभी आपको क्लिक छोड़ना है। अभी देखो इसको क्या है, कंट्रोल को होल्ड करते हुए इसे रोटेट करता हूँ मैं। 90 डिग्री रोटेट करने के बाद माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है तो और एक, एक कॉपी बन गया। अभी अभी देखो इधर क्या है, इंटरेक्टिव फिल टूल में आता हूँ। इधर क्या है, स्मार्ट फिल है, इसको लेता हूँ मैं, लेके इधर क्लिक करता हूँ और इस पोर्शन पे भी आप क्लिक करो। क्लिक करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, अभी देखो इस पोर्शन को और इस पोर्शन को दोनों को सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इस तरफ लाके माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ता हूँ तो और एक, एक कॉपी बन गया। अभी अभी एक बार डीसेलेक्ट करके इसको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके आपको क्या करना है, इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में आना है। अभी इसको क्या है, इधर क्लिक करके ऐसे कंट्रोल के साथ होल्ड करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो इंटरेक्टिव फिल आ गया। तो अभी इसको क्या है, एक शेड देता हूँ मैं, समझो अभी ग्रीन में थोड़ी देर तक होल्ड करता हूँ, होल्ड करके डार्क ग्रीन देता हूँ मैं।
डार्क ग्रीन दिया मैंने। अगर समझो आपको क्या है और थोड़ा डार्क करना है तो आप इधर आके इधर क्या है इधर शो कलर भी यूज़ करके है इसमें आता हूँ। आने के बाद आपको क्या है अभी देखो ये आर जी बी बता रहा है, इसको सी एम के करता हूँ तो क्या होता है ब्लैक सेपरेट आता है। अभी समझो इसको एक फिफ्टी देता हूँ मैं कि ये आपको डार्क लग रहा है, समझो अभी और थोड़ा करना है तो आप सिक्सटी कर सकते हैं। अभी देखो इसको सिक्सटी दिया मैंने। सो इतना देने के बाद अभी इस पॉइंट को सिलेक्ट करके अभी क्या करता हूँ, एक नॉर्मल ग्रीन देता हूँ। सो देखो अभी ऐसा आ गया। अगर आप चाहे तो इसको और थोड़ा स्मूथ भी आप कर सकते हैं। अभी देखो इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ, लेके इधर आप इधर क्या है स्मूथ करके है इसको क्लिक करता हूँ तो ये स्मूथ हो गया अभी। सो अभी आपको क्या करना है, इसको सेलेक्ट करके और एक बार क्लिक करता हूँ। क्लिक करके इसका जो पॉइंट पॉइंट है इसे सेंटर में लाता हूँ। लाने के बाद इसको क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए 90 डिग्री रोटेट करने के बाद माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ना है तो और एक, एक कॉपी बन गया। कंट्रोल आर प्रेस करो आप तो रिपीट हो गया। अभी इसको क्या है डिलीट करता हूँ मैं। अभी देखो इन सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके इसका आउटलाइन रिमूव करना है तो इधर क्या है क्रॉस मार्क में आके माउस राइट क्लिक करके सेट आउटलाइन कलर बोलता हूँ तो आउटलाइन रिमूव हो गया अभी। अभी ये क्या है ट्विस्टेड मेडिकल का लोगो हो गया। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।